हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेनू और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मा गर्म गाजर के हलवे की रेसिपी जो बहुत ही डिलीशियस बनती है और सर्दियाँ चल रही हैं और आपने गाजर का हलवा नहीं खाया तो क्या ही खाया। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। गाजर का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें दूध चाहिए। तो गैस का फ्लेम ऑन करके हमने यहाँ पे दूध ऐड कर रहे हैं दो लीटर कढ़ाई में और इसको बॉईल करते हैं पहले। तो दूध हमारा जब तक बॉयल हो रहा है, तब तक हमने यहाँ पे एक किलो गाजर को वॉश करके ग्रेट कर लिया है और यहाँ पे हमने रखा है कढ़ाई। कढ़ाई में हम दो चम्मच घी को ऐड कर रहे हैं और जो ग्रेटेड गाजर है, इसको यहाँ पे ऐड कर दिए हैं और इसको अच्छे से चलाएँगे और तब तक भूनेंगे जब तक इसकी क्वांटिटी कम ना हो जाए। ये देखिए, इस तरह से हमें इसको अच्छे से चला चला के भुनना है। आप जितना इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे, उतना ही आपका गाजर जो है, सॉरी, हलवा जो है डिलीशियस बनेगा। तो ये देखिए, सबसे ज़्यादा हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसको कंटिन्यू चलाते रहना है और गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम टू हाई रख सकते हैं। और इसके बाद से जो हमने दूध बॉईल करने के लिए रख दिया था, ये भी देखिए ठीक होना शुरू कर दिया है और साइड साइड में जो मलाई पड़ी है ना, उसको हम स्क्रैच करते जाएँगे और दूध में मिलाते जाएँगे। तो ये देखिए, अब इसकी क्वांटिटी कम होने लग गई है, बहुत ही कम हो गई है और इसको हमने आधे घंटे तक फ्राई किया है। ये देखिए इस तरह से, और गाजर बिल्कुल ही सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इस भुने हुए गाजर को दूध में ऐड कर देते हैं। थोड़ा थोड़ा लेके हमें इसमें ऐड कर देना है दूध में और अच्छे से चला लेना है। ये देखिए इस तरह से हमें चला लेना है और जो साइड में मलाई पड़ रही है उसको भी स्क्रैच कर लेना है इस तरह से। और गाजर का हलवा है तो थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। आप परेशान मत होइएगा बिल्कुल भी इसको बनाते वक्त, ये बहुत ही सुपर डिलीशियस बनेगा, लेकिन थोड़ा आपको टाइम देना पड़ेगा। और ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे अब गैस का फ्लेम मीडियम रख दिया है, बिकॉज़ अब इसको कंटिन्यू नहीं चलाना है, बट हाँ इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें इसको बीच बीच में चेक करते रहना है, इसको स्ट्रेट करते रहना है। ये देखिए इस तरह से। तो अभी हमें इसको पकाते पकाते लगभग एक घंटे हो गए हैं। अब आप इसकी क्वांटिटी देख सकते हैं, काफ़ी कम हो गई है। तो हमें इस तरह से बीच बीच में चेक किया है और चला चलाते रहे हैं। आप भी इसी तरह से पकाइएगा। ये देखिए, और कलर भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा आया है, बहुत ही डिलीशियस लग रहा है देखने में अभी से ये।
तो ये देखिए, काफ़ी थिक हो चुका है। यहाँ पे अभी हमने चीनी नहीं ऐड किया है। और अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे डेढ़ सौ ग्राम चीनी मतलब डेढ़ कप हमने लिया है तो ये डेढ़ सौ ग्राम है। और इसको अच्छे से स्टिर कर लेते हैं। चीनी जब तक डिज़ोल्व नहीं हो जाती, तब तक हम इसको चलाएँगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसको चलाते रहना है। तो ये देखिए, अब चीनी डिज़ोल्व होना शुरू कर दी है। ये देखिए, और यहाँ पे हमने गैस का जो फ्लेम है, बिल्कुल लो कर दिया है और इसके बाद से भी हम पंद्रह से बीस मिनट तक इसको पकाएँगे अच्छे से। तो ये देखिए, अब हमारा गाजर का जो हलवा है आपको दिखने में सुपर डिलीशियस लग रहा होगा। तो ये देखिए, अब थिक होना शुरू कर दिया है और अब हम क्या करते हैं, एक पैन लेते हैं। पैन में हमने यहाँ पे एक चम्मच घी ऐड किया है। इसके बाद से हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं काजू। आप जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद करते हैं, जो भी आप ऐड करना चाहते हैं, ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पे काजू को रोस्ट करके रखा है और इसके बाद से इसको सीधे गाजर के हलवा में ऐड करते हैं और इसको अच्छे से चला लेते हैं। तो ये देखिए, गाजर का हलवा काफ़ी, इसकी जो क्वांटिटी है काफ़ी कम हो गई है और ये बहुत ही सुपर डिलीशियस बना है। तो चलिए गैस का फ्लेम हम यहाँ पे ऑफ़ कर देते हैं। तो ये देखिए, अब हमारा गाजर का हलवा बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका कलर ही बहुत ही ज़्यादा प्यारा है। और तो अगर आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.